नमस्ते। कल budget 2023 आया था, उसके बाद हम लोगों ने एक बजट highlights वगैरह प्रिपेयर करा था, जहां हमने ओल्ड रिजीम का डिस्कस किया था, न्यू रिजीम का डिस्कस किया था, कुछ highlights पॉइंट बताए थे, एयरपोर्ट एक्सेट्रा एक्सेट्रा। उसके बाद काफी सारे लोगों के मैसेज आए मेरे पास कि सर अगर income इतनी है तो मैं न्यू टैक्स में जाऊं या ओल्ड टैक्स में जाऊं, और मैं पीपीएफ में भी डालता हूं तो न्यू टैक्स में तो नहीं मिलती है, तो ओल्ड में ही रहूं या न्यू में रहूं, वो सब डिस्कस करने वाले हैं। वाले हैं। Hi everyone, my name is Vibhor Varshney, I am a SEBI registered research analyst. आज इस वीडियो में मैं आपको लेकर चलूंगा कि न्यू टैक्स रिजीम बेटर है या ओल्ड टैक्स रिजीम बेटर है, और दोनों का कंपैरिजन करेंगे, फिर सेविंग्स वगैरह देखेंगे, समझेंगे कि जो अब न्यू टैक्स रिजीम के नए स्लैब रेट्स आए हैं वो क्या-क्या है, एक प्रॉपर डिटेल्ड कैलकुलेशन करेंगे और उसके बाद क्या-क्या और डिडक्शन अवेल किए जा सकते हैं वो सब देखने वाले हैं। चलते अपने वीडियो पे without wasting time, but yes before moving ahead, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या न्यू यूजर हो, subscribe the channel, press the bell icon, you will get all the notifications instantly. Plus अगर अभी तक आपने हमारा फ्री मोबाइल ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में फ्री मोबाइल ऐप मिल जाएगा, एंड्रॉइड और आईओएस के लिए डाउनलोड कर सकते हो, खूब सारी स्ट्रैटेजीज वीडियोस वहां अवेलेबल है, वो भी देख सकते हो। Income tax, अब यहां पर पहले क्या हुआ, पहले चलता था ओल्ड रिजीम जहां पर आप ढेर सारे डिडक्शंस वगैरह ले सकते थे, लाइक 80C हो गया, 80D as in medical हो गया, ट्यूशन फीस, ये वो इंश्योरेंस वगैरह वगैरह। बाद में ये लोग लेकर आए new tax regime. New tax regime में क्या होता है कि आपको कोई डिडक्शन नहीं मिलेगी, फ्लैट Income Tax पे करो, इस तरीके से काम चलता है। दोनों समझते हैं है क्या। उसके बाद पहले तो ये जो स्लैब रेट्स हैं, थोड़ा सा ये स्लैब रेट को समझ लेते हैं, एक जूम इन ले लेते हैं यहां पर, स्लैब रेट समझ लेते हैं पहले, फिर उसके बाद जाते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ। पहले समझते हैं ओल्ड रिजीम जो पुराना चल रहा था, वो ये बोलता है कि अगर आपकी income जीरो से लेकर ढाई लाख के बीच है तो जीरो परसेंट टैक्स पे करना है। उसके बाद अगर ढाई लाख से पांच लाख है तो पांच परसेंट टैक्स पे करना है, और पांच लाख से दस लाख है तो ट्वेंटी परसेंट टैक्स पे करना है आपको, और दस लाख या उससे ऊपर है तो थर्टी परसेंट टैक्स आपको पे करना है, और टैक्स पे जो सेस लगेगा फोर परसेंट। ठीक है। न्यू टैक्स रिजीम क्या बोलता है कि अगर income जीरो से तीन लाख रुपए है तो जीरो परसेंट, तीन से छह लाख है पांच परसेंट हो गया, छह से नौ लाख है फिर उसके बाद हो गया दस परसेंट, नौ से लेकर बारह लाख है पंद्रह परसेंट, बारह से पंद्रह हो गया बीस, और उसके बाद सीधा कर दिया पंद्रह लाख या उससे ऊपर थर्टी परसेंट फ्लैट। ये जो अभी न्यू आया है ये उसके लिए है जो कि फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस के लिए एप्लीकेबल होने वाला है। ठीक है। अब यहां पर काफी सारे जब क्वेश्चंस आए कि अगर मेरी income पांच लाख है, छह लाख है, सात लाख है तो मैं क्या-क्या एज्यूम करूं और कहां-कहां पर डालूं, वो सब देखने वाले हैं।
चलो अब यहां पर हम लोगों ने दो कॉलम बनाए हैं। एक कॉलम जो पहला ये कॉलम बोलता है ओल्ड टैक्स रिजीम के हिसाब से, और ये जो न्यू कॉलम है वो बोलता है न्यू टैक्स रिजीम के हिसाब से कहां कहां पर कितना कितना आने वाला है। अभी जो हम लोग एक कैलकुलेशन करने वाले हैं वो ये एज्यूम करके वाले वाले हैं, अगर आप सैलरीड क्लास हो या पेंशन वाले हो तो आपको 50,000 का एक डिडक्शन मिल जाता है। दूसरी तरफ यहां पर स्टैंडर्ड डिडक्शन भी 50,000 है, ठीक है। बट जो ओल्ड रिजीम था वहां पर 80C, 80D और वो भी डिस्कस करूंगा कहां कहां पर और टैक्स बचाया जा सकता है, ठीक है। तो अगर एज्यूम करते हैं कि मेरे पास 5 लाख की income है, और अभी पहले ओल्ड वाले का कंपैरिजन करते हैं फिर न्यू वाले पर आते हैं। ओल्ड वाले में अगर मैं ये एज्यूम करूं कि मेरी income 5 लाख के आसपास है, ठीक है, तो यहां पर पहला स्लैब रेट जो मेरे पास दिख रहा था मुझे यहां पर वो कहता है 0 से लेकर 2.5 लाख तक 0%, तो ये तो पहले 2.5 लाख जो थे मेरे वो तो Income Tax निकल कर आया 0। दूसरे वाले जो 2.5 लाख से 5 लाख थे, यानी कि income हुई 2.5 लाख, 5 लाख माइनस 2.5 लाख, 2.5 लाख, 2.5 लाख पे यहां पे स्लैब रेट दे रखा है 5%, तो यानी कि ये हो गया 12,500, ठीक है। बट गवर्नमेंट ये बोलती है कि अगर आपकी income 5 लाख तक है तो हम आपको 12,500 की रिबेट दे देंगे, तो यानी कि आपका टैक्स हो जाएगा 0, ठीक है। इस कॉलम में चढ़ा देते हैं, यानी कि यहां पर 0। बट गवर्नमेंट ये भी बोलती है अगर 5 लाख 1 रुपया भी हुआ तो हम आपसे टैक्स चार्ज करने वाले हैं, ठीक है। कल जो यहां पर न्यू टैक्स रिजीम आया वहां पर यह बोला गया कि अगर आपकी income 7 लाख रुपए तक है, 7 लाख रुपीस तक, तो हम आपसे कोई टैक्स नहीं लेंगे अगर आप न्यू टैक्स रिजीम ऑप्ट करते हो। प्लस एक चीज और क्लैरिफाई करता हूं, अब गवर्नमेंट ये बोल रही है कि न्यू टैक्स रिजीम जो है उसको डिफॉल्ट माना जाएगा। पहले ये बोला जाता था कि जो ओल्ड टैक्स रिजीम है वो डिफॉल्ट है, अगर आपको न्यू लेना है तो ऑप्ट करना पड़ेगा। अब उल्टा होगा, न्यू टैक्स रिजीम डिफॉल्ट माना जाएगा, ओल्ड वाला अभी भी एप्लीकेबल है बट आपको ऑप्ट इन करना पड़ेगा, ठीक है। तो न्यू टैक्स रिजीम के हिसाब से गवर्नमेंट कह रही है 7 लाख तक जीरो है, ये भी जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया, ठीक है। नए वाले के बाद अब पुराने वाले पे वापस आते हैं। 5 लाख तक मेरी income जीरो है और यहां पे मेरे को 2 लाख तक का डिडक्शन मिल रहा है जो कि 80C में 1.5 लाख है और उसके बाद स्टैंडर्ड डिडक्शन यानी सैलरीड और पेंशन वालों के लिए 50,000 है। तो ये हो गया 7 लाख, यानी कि ये भी जीरो हो गया और ये भी जीरो हो गया। इन शॉर्ट अगर आपकी income 7 लाख तक है तो ओल्ड रिजीम में जाओ या न्यू टैक्स रिजीम में जाओ, दोनों में आंसर जीरो ही आने वाला है। तो डिफरेंस कहां आने वाला है वो भी जल्दी से देख लेते हैं। यानी कि मेजर डिफरेंस आएगा जब मेरी income 8 लाख से ऊपर जाने वाली है। तो एक काम करते हैं, कैलकुलेशन कर लेते हैं पहले ओल्ड रिजीम के हिसाब से कि अगर मेरी income 8 लाख के आसपास है तो मैं कितना टैक्स यहां पर पे करने वाला हूं। इसको रिफ्रेश करते हैं।
चलिए जी, यानी कि मेरी income है यहां पर आठ लाख रुपए। तो पहले मैं ओल्ड रिजीम के हिसाब से कैलकुलेट करने वाला हूं, जहां पर यह मुझे मिलता है कि मेरे को पहले यहां पर दो लाख की डिडक्शन मिल गई जो मैंने 80 सी में डाले, और मुझे 50 के का डिडक्शन मिल गया। तो यानी कि इसमें से दो लाख माइनस कर दिया, या फिर इस तरीके से लिखते हैं जिसमें से दो लाख यहां पर माइनस कर दिया। अब मेरे हाथ में बचे छह लाख रुपए। इस छह लाख पे अब मुझे टैक्स लगने वाला है। ठीक है, कैलकुलेट करते हैं किस तरीके से। पहले ढाई लाख तो जीरो है, तो इसमें से अगेन ढाई लाख माइनस कर देते हैं। अब यहां पर बचा साढ़े तीन लाख रुपए, इस पे टैक्स आया जीरो। अब ये बचा मेरे पास साढ़े तीन लाख रुपए। डन। दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं। हाथ में थे आठ लाख रुपए, जिसमें से एट्टी सी और पचास हजार मुझे मिल गए यहां पर डिडक्शन के, तो बचे छह लाख रुपए ये वाले। छह लाख रुपए में से ढाई लाख रुपए गवर्नमेंट कहती है जीरो परसेंट है, तो ये टैक्स जीरो हो गया। अब बचे मेरे हाथ में नेक्स्ट साढ़े तीन लाख रुपए। ठीक, अब इस साढ़े तीन लाख में से ढाई लाख पे लगेगा पांच परसेंट, तो यानी कि यहां पर फिर बाइफर्सिफिकेशन करते हैं, तो ये हो गया ढाई लाख जिस पे लगा मेरा पांच परसेंट, जो कि टैक्स आ गया बारह हजार पांच सौ, जो कि अभी हमने ऑलरेडी कैलकुलेट करा था। और दूसरी तरफ हो गया मेरा साढ़े तीन लाख में से बचा एक लाख रुपए। नेक्स्ट स्लैब रेट कितना है, एक लाख रुपए पे ट्वेंटी परसेंट, यानी कि यहां पे आंसर आ गया बीस हजार रुपए। तो यानी कि इन शॉर्ट आठ लाख रुपए पे अगर मैं एट्टी सी में पैसा डालता हूं और फिफ्टी थाउजेंड की मुझे स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलती है, तो मेरा टैक्स हो गया बत्तीस हजार पांच सौ, जिसमें अब टैक्स पे चार परसेंट सेस लगने वाला है। यह हुआ टैक्स बत्तीस हजार पांच सौ, जिस पे अब चार परसेंट सेस लगने वाला है, तो आंसर आया तैतीस हजार आठ सौ। यानी कि अगर मेरी income आठ लाख रुपए है तो मेरा टैक्स बनेगा तैतीस हजार आठ सौ रुपए इंक्लूडिंग सेस। यह था ओल्ड के हिसाब से। अब अगर न्यू के हिसाब से देखा जाए कि न्यू के हिसाब से क्या आंसर आ रहा है, वो भी जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं और प्रैक्टिकल कैलकुलेशन करते हैं। बाकी आप लोग इसके बाद खुद कर सकते हो। आठ लाख रुपए, आठ लाख रुपए में से गवर्नमेंट कहती है अगर आप सैलरी क्लास हो तो पचास हजार की भैया स्टैंडर्ड डिडक्शन ले लो। सॉरी, ये हुआ के फिफ्टी के यहां पर गया, मेरे हाथ में बचा साढ़े सात लाख रुपए, राइट। अब यहां पर फ्लैट कैलकुलेट करते हैं। पहले यहां पर गवर्नमेंट बोलती है, इसको थोड़ा सा डिम करते हैं ताकि एक ही कॉलम में सब कुछ आ जाए। परफेक्ट, आ गया, ठीक है। जीरो टू तीन लाख पे जीरो है, यानी कि इसमें से पहले तीन लाख माइनस कर देते हैं और बचा साढ़े चार लाख। तो पहले जो तीन लाख थे इस पे तो टैक्स बना जीरो। अब मेरे हाथ में बचे साढ़े चार लाख रुपए, जिसमें से तीन लाख इस कैटेगरी में फॉल करने वाले हैं, यानी तीन से छह लाख रुपए, यानी तीन लाख पे पांच परसेंट टैक्स बना पंद्रह हजार रुपए।
वापस से तीन लाख इसमें जाएंगे, डेढ़ लाख इसमें जाएंगे। डन, समझ आता है। तो यानी कि यहां पर टैक्स बना पंद्रह हजार रुपए और बाकी का जो डेढ़ लाख है अब वो जाएगा इस वाले सेस में, इस वाले स्लैब में, तो ये हुआ टेन परसेंट और वापस से टैक्स बना पंद्रह हजार रुपए। तो पंद्रह हजार प्लस पंद्रह हजार तीस हजार रुपए और तीस हजार का यहां पर चार परसेंट सेस लगा, तीस हजार मल्टीप्लाई बाय one point zero four यानी कि सेस लगा चार परसेंट, तो ये आंसर आ गया thirty thousand plus four percent cess, ये हो गया इकतीस हजार दो सौ। ये आंसर आया मेरे पास इकतीस हजार दो सौ, इसको डाल देते हैं यहां पर इकतीस हजार दो सौ, तो यानी कि यहां पर डिफरेंस आ गया। ठीक है, ये टेबल आप चाहो तो मैनुअली भी कैलकुलेट कर सकते हो, जिस तरीके से हम लोगों ने यहां पर कैलकुलेट करा एक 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 कॉलम। मैं जल्दी से यहां पर ये सारी शीट फिल कर देता हूं। अब यहां पर मैंने ये सारे कॉलम फिल कर दिए हैं, सारे कॉलम कैलकुलेट करके कि यहां पर इतना टैक्स बनना चाहिए ओल्ड में और इतना टैक्स बनना चाहिए न्यू में। एक काम करते हैं, जल्दी से डिफरेंस देख लेते हैं, फॉर्मूला लगाते हैं, इक्वल्स टू, पहला कॉलम है हमारा यहां पर B three minus C three equals to, तो यहां पर आंसर आ गया सारा का सारा। अगर मैं यहां पर इस तरीके से काम करता हूं तो इतना डिफरेंस आने वाला है मेरे पास। ठीक है, तो अगर यहां पर जल्दी से देख लेते हैं कि अगर मेरी income पांच लाख तक है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, छह लाख तक है कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सात लाख तक है कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जो कि न्यू टैक्स रिजीम में आ गया। बट अगर मेरी income आठ लाख रुपए है तो यहां पर छब्बीस सौ रुपए का फर्क, नौ लाख है तेरह हजार का, दस लाख की income है तो बीस हजार आठ सौ, ऑलमोस्ट इक्कीस हजार, छब्बीस, इकतीस and so on and so on का डिफरेंस आता जाएगा, आता जाएगा। ठीक है, अब अगर आपकी income, अगर आपकी income दस लाख, नौ लाख, आठ लाख से ऊपर है, फॉर एग्जांपल आठ लाख, नौ लाख, दस लाख, बारह लाख, पंद्रह लाख तक है, तो डेफिनेटली मुझे यहां क्लियर दिखाई दे रहा है कि न्यू टैक्स रिजीम बेटर है। ठीक है, बट अब यहां पर यह समझ लेते हैं कि न्यू टैक्स रिजीम का एक प्रॉब्लम क्या है। न्यू टैक्स रिजीम में यहां पर जो मैं इन्वेस्टमेंट कर रहा था वहां पर उन चीजों की डिडक्शन नहीं मिलेगी। अभी तक जो हमने कैलकुलेट करा वो कैलकुलेट करा सैलरीड क्लास के लिए, प्लस जहां पर मैं एट्टी सी की डिडक्शन ले रहा था, सिर्फ एट्टी सी की डिडक्शन। चार पॉइंट्स और देख लेते हैं जहां पर और डिडक्शन ऐड की जा सकती है और डिडक्शन ली जा सकती है जिससे और टैक्स सेव किया जा सकता है। पहला पॉइंट, अगर मेरे ऊपर होम लोन, मैंने होम लोन हाउस लोन ले रखा है तो सेक्शन 24 के अंडर मैं दो लाख रुपए तक का जो इंटरेस्ट आ रहा है, होम लोन पर जो इंटरेस्ट है उसका दो लाख रुपए तक का मैं डिडक्शन और ले सकता हूं। अगर मैं इन्वेस्ट करना चाहूं तो मैं एनपीएस स्कीम में भी और इन्वेस्ट कर सकता हूं, जहां पर मेरा फिफ्टी थाउजेंड रुपीस तक का डिडक्शन और मिल जाएगा अंडर सेक्शन सीसीडी। अगर आपने कोई मेडिकल इंश्योरेंस ले रखा है तो सेक्शन एट्टी डी के अंडर आपको और पच्चीस हजार रुपए का डिडक्शन मिल जाएगा। एंड लास्ट फोर्थ पॉइंट, जहां पर मैं यहां पर सेक्शन 80 टीटीए के अंडर सेविंग्स बैंक का जो इंटरेस्ट आता है उसकी दस हजार रुपए तक का डिफरेंस और ले सकता हूं।
अगर आपके ऊपर होम लोन भी है, फिर उसके बाद आपने मेडिकल इंश्योरेंस भी ले लिया, उससे भी सबसे बड़ी बात यहां पर आपने सेविंग्स बैंक का इंटरेस्ट भी ले लिया और एनपीएस में भी ऐड करा, तो और एडिशनल दो लाख पिचासी हजार रुपए तक का आपको डिडक्शन मिल जाएगा। तो डेफिनेटली हो सकता है थोड़ा सा सिनेरियो अलग हो। ये जो शीट है यहां पर मैं इस शीट का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप चाहें तो वहां पर कैलकुलेट वगैरह कर सकते हैं। और भी मैं टैक्स के ऊपर वीडियोस बनाने वाला हूं। वीडियो पसंद आया हो तो share with your friends, like and subscribe. Thank you for watching the video. Lots of love.